हेलो एवरीवन, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं fish production या इसे हम फिश फार्मिंग भी कह सकते हैं। प्रीवियस Video में हमने बात करी थी पोल्ट्री फार्मिंग की कि किस तरह से पोल्ट्री फार्मिंग करके हम different animal based food products obtain कर सकते हैं। इस Video में हम एक और फार्मिंग पढ़ेंगे जिससे कि हमें और क्या मिलेंगे, एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स और टाइप के मिलेंगे। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक fish production के साथ, या इसको हम फिश फार्मिंग भी कह सकते हैं। भाई फिशेस का जैसे ही नाम आता है हमारे दिमाग में एक ऐसी इमेज बनती है, एक ऐसे फूड की इमेज बनती है जो कि होता है काफ़ी हेल्दी और न्यूट्रिशियस। बिल्कुल सही भी बनी है ये इमेज। फिशेस एक्चुअली में काफ़ी हेल्दी होती हैं, न्यूट्रिशियस होती हैं। फिश से ऑब्टेन होने वाले जो फिश ऑयल्स हैं वो रिच होते हैं विटामिन ए में और डी में। फिश को माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। डिफरेंट अच्छी बात क्या होती है कि different varieties of fishes available हैं, ये हेल्दी भी होंगी प्लस इजीली डाइजेस्टेबल भी होंगी। मेजॉरिटी पॉपुलेशन डिपेंडेंट होती है फिश पे as their staple food. Specially coastal regions में रहने वाले लोग फिश को डेली कंज्यूम करते हैं स्टेपल फूड की तरह, राइट। तो अभी हमें क्या पढ़ना है कि इसको जो डिफरेंट वैरायटीज ऑफ फिश जो नेचुरल रिजर्वायर्स में प्रेजेंट होती है, नेचुरल वाटर रिजर्वायर्स में, उसको हम कैसे ऑब्टेन करते हैं और किस तरह से उनका यूज़ किया जाता है डिफरेंट फूड प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। सबसे पहले तो फिश एक बहुत ही अच्छा प्लस चीप सोर्स होती है एनिमल प्रोटीन का। जैसे कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी न्यूट्रिशियस होती है, विटामिन ए प्रेजेंट होता है, डी प्रेजेंट होता है फिश ऑयल में। इसके अलावा बहुत अच्छी सोर्स होती है फिशेस किस चीज़ की, प्रोटीन की, एनिमल प्रोटीन की। प्लस हम बोलते हैं कि ये चीप भी होंगी, यानी कि ये होंगी अफोर्डेबल, ईजिली इनको अफोर्ड किया जा सकता है। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए इसका यूज़ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये काफ़ी अफोर्डेबल है, चीप है, ईजिली जो लो इनकम ग्रुप्स होते हैं वो फिशेस को अफोर्ड कर सकते हैं। इसके बाद में अब देखो fish production हम पढ़ेंगे, उसमें दो टाइप की फिशेस इंक्लूड की जाती हैं। सबसे पहले होती है फिन्ड ट्रू फिशेस, यानी कि ऐसी फिशेस जिनके पास फिन्स प्रेजेंट हो, है ना, उसी को हम क्या कहते हैं, फिन्ड ट्रू फिशेस कहेंगे। इनमें कौन कौन सी आती हैं, कार्टिलेज, कार्टिलेजिनस फिशेस आती हैं और बोनी फिशेस आती हैं। कार्टिलेजिनस फिशेस हमें पता है, हमने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा है। कार्टिलेजिनस फिशेस को हम क्या कहते थे, कॉन्ड्रिक्थीज कहते थे, और बोनी फिशेस को हम क्या कहते थे, ऑस्ट्रिक्थीज कहते थे। ऐसे फिशेस जिनका एंडोस्केलेटन बना होगा किसका, कार्टिलेज का, उन्हें हम कहते हैं कार्टिलेजिनस फिशेस, और जिनका बोन से बना होता है एंडोस्केलेटन उन्हें हम कहते हैं बोनी फिशेस। तो ये फिशेस कौन सी, दोनों का, कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेस किसकी कैटेगरी में आती हैं? फिन्ड ट्रू फिशेस की कैटेगरी में आती हैं। इसके अलावा fish production में और कौन शामिल होगा? तो शेल फिशेस इंक्लूड की जाएंगी। शेल फिशेस कौन सी होती है? जिनके बाहर एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है, हार्ड एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है। एग्जाम्पल्स कौन है इनके? प्रॉन्स हैं और मलस्क हैं। इतना क्लियर है आपको? तो fish production में दो टाइप की फिशेस आएंगी, एक हुई शेल फिश जिनके बाहर एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होगा, मलस्क और प्रॉन्स उसके एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा फिन्ड ट्रू फिशेस, इसमें की कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस दोनों ही आ जाएंगी। इतना क्लियर है आपको? अब there are two ways of obtaining fishes. Fishes को ऑब्टेन करने के दो तरीके होते हैं। कौन कौन से? एक होता है कैप्चर फिशरी और एक होता है कल्चर फिशरी। दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑब्टेन तो हमें फिशेज ही हो रही हैं, दोनों में डिफरेंस ये है कि कैप्चर फिशरी में नाम से समझ में आ रहा है, कैप्चर का मतलब क्या होता है? पकड़ना। नेचुरल रिजर्वायर में जो फिशेज प्रेजेंट हैं उनको कैप्चर करना और उनको फर्दर यूज करना एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट्स के फॉर्म में। वहीं अगर हम बात करते हैं कल्चर की, कल्चर का मतलब क्या होता है? कल्टीवेट करना। तो यहाँ पे प्रॉपरली फिशेस को कल्टीवेट किया जाता है, फिर रेयरिंग की जाती है और हार्वेस्टिंग, मतलब कि बेसिक स्टेप से शुरू किया जाता है। कैप्चर फिशरी में क्या कर रहे थे? सिंपली जो वाटर नेचुरल रिजर्वायर में प्रेजेंट थी फिशेस उनको ऑब्टेन कर लिया। लेकिन कल्चर फिशरी में क्या हुआ कि उन फिशेस को कल्टीवेट किया जाता है, ग्रो कराया जाता है, कल्टीवेट करते हैं, रेयरिंग करते हैं और फिर अल्टीमेटली जाकर के हार्वेस्टिंग करते हैं। जैसा कि हम क्रॉप प्रोडक्शन में कर रहे थे, क्रॉप प्लांट्स को ग्रो करा जाता है, कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है, इसके बाद में मैचुरेशन पीरियड के बाद में उनको हार्वेस्ट किया जाता है। सिमिलरली कल्चर फिशरी में भी क्या होगा, फिशेस को कल्चर करते हैं, रेयरिंग करते हैं उनकी और अल्टीमेटली हम उनकी हार्वेस्टिंग करते हैं। तो जो हमारी कल्चर फिशरी है उसको हम एक और नाम दे सकते हैं, क्या नाम हो सकता है उसका? तो हम बोलते हैं पिसीकल्चर, है ना। ये टर्म आपने हो सकता है पहले भी सुना हो। पिसीकल्चर मतलब कहाँ से आया है टर्म? पीसी आया है पाइसिस से। पाइसिस हमें पता है क्या होती हैं, फिशेस होती हैं। और कल्चर का मतलब तो हमें पता ही है क्या होता है, कल्टीवेट करना। इतना क्लियर है आपको? तो ऐसी फिशरी, कल्चर फिशरी बोल लो, जिसमें कि फिशेस को कायदे से कल्टीवेट करते हैं, रेयरिंग करते हैं और हार्वेस्टिंग करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, पिसीकल्चर कहते हैं। इतना क्लियर है आपको? नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जैसे कि आप यहाँ पे एक, दो इमेजेस देख रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, फिन्ड ट्रू फिशेस है। इनको ऑब्टेन किया गया है। और ये क्या है, शेल फिशेज हैं। शेल फिशेज की हमने डायरेक्ट डिश बना दी है। शेल फिशेज को ऑलरेडी, अ, अ, कैसे देख, अ, किस तरह की होती हैं, किस तरह की दिखती हैं, ये हम ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। तो इस Video में हमने क्या, इस चैप्टर में हमने क्या किया है कि उसकी सीधे से आपको डिश बना करके दिखा दी है, राइट। अब करते हैं आगे की बात। The water sources of the fish can be either sea water or fresh water such as rivers and ponds. अब भाई फिशेस तो मरीन वाटर में भी मिलती हैं और फ्रेश वाटर में भी हो, मिलती हैं, तो ऐसा तो होगा नहीं कि, कि सिर्फ फ्रेश वाटर के फिशेस को ऑब्टेन करें, नहीं, फिशेस को हम फ्रेश वाटर और सी वाटर दोनों ही, अ, टाइप के वाटर से ऑब्टेन कर सकते हैं फिशेस को। नेक्स्ट क्या है, fishes can thus be done, Uh, fishing can thus be done both by capture and culture of fish in marine and fresh water ecosystem. भाई दोनों, चाहे वो मरीन वाटर हो चाहे वो फ्रेश वाटर हो, दोनों, दोनों जगह फिशेस मिल रही हैं और हमें पता है कि पॉपुलेशन की डिमांड भी बढ़ती जा रही है, अवेयरनेस भी बढ़ती जा रही है, तो क्या करेंगे, ऐसा तो कर नहीं सकते कि सिर्फ फ्रेश वाटर पे जो फिशेस मिल रही हैं उन्हीं को हम, आ, उनको ही हम कल्टीवेट करें, उन्हीं को हम ऑब्टेन करें, ऐसा नहीं है। जो मरीन वाटर में फिशेस मिलती हैं वो भी ईडेबल होती हैं, वो भी इक्वली हेल्दी एंड न्यूट्रिशियस होती है, तो उनको भी खाने में कोई हर्ज नहीं है। तो फ्रेश और मरीन वाटर हैबिटेट्स दोनों से ही फिशेस को ऑब्टेन किया जा सकता है। तो ये क्या है, एक बेसिक Introduction था fish production का। जो भी हमने इस Video में पढ़ा है उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। जब भी हम फिश की बात सुनेंगे तो हमारे दिमाग में एक हेल्दी फूड की इमेज आएगी और वो इमेज होगी बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि वाकई में फिशेस क्या होती हैं, बहुत ही हेल्दी सोर्स होती हैं एनिमल, अ, प्रोटीन का, प्लस हम बोलते हैं कि काफ़ी अफोर्डेबल भी होगी। लो इनकम ग्रुप्स भी, अ, फिशेस को अफोर्ड कर सकते हैं, खा सकते हैं, इसीलिए माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए फिशेस का यूज़ किया जाता है। फिशेस काफ़ी एनरिच्ड होती हैं विटामिन्स में, जैसे कि फिश लिवर ऑयल जो होता है उसमें विटामिन ए और डी, असेंशियल फैटी एसिड्स सब प्रेजेंट होंगे। तो फिश क्या है, एक हेल्दी फूड है। Majority population of India dependent होती है फिशेस पे, अ, basically majority population of India fishes को कंज्यूम करती हैं, एक अच्छा सोर्स मानती हैं एनिमल प्रोटीन का, बिल्कुल सही बात है। और बहुत से ऐसे लोग हैं स्पेशली कोस्टल रीजन में रहने वाले लोग जो कि फिश को as their staple food consume करते हैं ऑन द डेली बेसिस। इतना क्लियर है, यानी कि जब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो प्रोडक्शन भी इम्प्रूव करना ही पड़ेगा। अब फिशेस जो होती हैं, fish production में दो टाइप की फिशेस इंक्लूड की जाती हैं। एक हो गई हमारी फिन्ड ट्रू फिशेस, जिसमें कि ट्रू फिन्स बेयरिंग फिशेस आती हैं, इनमें कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस इनके एग्जाम्पल हैं। इसके बाद में शेल फिशेस आती हैं जिनके ऊपर एक्सोस्केलेटन होता है, हार्ड एक्सोस्केलेटन होता है, और इसके एग्जाम्पल है प्रॉन्स एंड मलस्क। इसके अलावा दो तरह से फिश को ऑब्टेन कर सकते हैं, एक होता है कल्चर फिशरी और एक होता है कैप्चर फिशरी। कैप्चर फिशरी में नाम से समझ में आ रहा है, नेचुरल वाटर रिजर्वायर में जो फिश अवेलेबल है उनको सिंपली कैप्चर करके लाया जाता है। वहीं अगर हम बात करें कल्चर फिशरी की, तो यहाँ पे प्रॉपरली तरीके से फिशेस को कल्टीवेट करते हैं और रेयरिंग करते हैं, इसके बाद में हार्वेस्टिंग की जाती है, इसलिए इसको हम पिसिकल्चर भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फिशेज अवेलेबल होती हैं दोनों ही फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स में और मरीन वाटर रिजर्वायर्स में। अब पॉपुलेशन की डिमांड इतनी बढ़ती जा रही है कि हम एक टाइप के वाटर रिजर्वायर पर रिस्ट्रिक्ट नहीं रह सकते हैं। डिमांड को फुलफिल करने के लिए जहाँ जहाँ से भी हमें फिशेज नेचुरली मिल रही हैं उनको वहाँ से ऑब्टेन करना पड़ेगा। और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। क्यों? क्योंकि मरीन वाटर और फ्रेश वाटर फिशेज दोनों ही इक्वली हेल्दी भी होती हैं और न्यूट्रिशियस भी होती हैं, इसलिए दोनों ही जगह से ऑब्टेन हम कर सकते हैं। ठीक है, अब इस video के लिए इतना ही। नेक्स्ट Video में हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से मरीन फिशरीज यानी कि मरीन वाटर में जो फिशेस मिलती हैं उनका कैसे प्रोडक्शन किया जाता है और कितनी न्यूट्रिशंस होती है, वो क्या होता है, वो सब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट Video में। तो इस Video के लिए इतना ही। ये था एक ब्रीफ आपको डिस्क्रिप्शन दिया था मैंने कि किस तरह से fish production या पिसिकल्चर हम परफॉर्म करते हैं। क्यों? क्योंकि इससे हमें मिल रही हैं फिशेज जो कि हैं हाई एनिमल प्रोटीन का सोर्स। अब इस Video के लिए इतना ही। नेक्स्ट Video में हम मरीन फिशरी से स्टार्ट करेंगे। करना क्या है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड कर देना है। प्लस आपको इस टॉपिक के सभी नोट्स अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Magnet Brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching.